हेलो बच्चों, आज हम आपको स्पोकन इंग्लिश के बारे में बताऊँगी स्पेलिंग। जैसे हमारा क्या है? गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग हम कब बोलते हैं? गुड मॉर्निंग हम सुबह में बोलते हैं। जैसे अगर हमारे पास, जैसे हम फ़ोन पे बात करते हैं या सर से बात कर रहे हैं या मैम से बात करते हैं तो good morning sir, good morning ma'am, तो ऐसे बोलते हैं तो हम गुड मॉर्निंग बोलते हैं सुबह में। और गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून हम कब बात करते हैं? जैसे हम दोपहर में किसी से बात कर रहे हैं या फ़ोन पे या सामने किसी से, तो हम गुड आफ्टरनून बोल सकते हैं। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग कब बोलते हैं? शाम में। जैसे हम शाम में भी किसी से बात करते हैं तो हम गुड इवनिंग बोल सकते हैं। गुड नाइट, गुड नाइट हम कब बोलते हैं? जैसे रात में अब अगर हम सोने जाते हैं या किसी से बात कर रहे हैं तो उसको हम गुड नाइट बोल सकते हैं। इसके बाद में हेलो, जैसे हम फ्रेंड से मिलने जाते हैं या कुछ भी करते हैं या बाहर जाते हैं किसी से मिलने के लिए तो हम उसको हेलो, हाय, हेलो हाय दोनों शब्द यूज कर सकते हैं। प्लीज़, प्लीज़ मतलब जैसे हम किसी से काम करा रहे हैं, कोई मना करा है, कोई भी काम है तो उसको हम प्लीज़ बोलेंगे, प्लीज़। Thanks, thanks मतलब क्या होता है? धन्यवाद। जैसे thanks मतलब इसमें धन्यवाद होता है। जैसे तुम्हें कोई चीज़ कुछ भी दे रहा है तुमको या तुम्हारा कोई काम कर रहा है तो उसको हम thanks बोलेंगे। Thanks मतलब धन्यवाद। और अगर कोई thanks तुम्हें बोलता है तो तुम क्या बोलोगे? Welcome, welcome. Sorry, sorry मतलब माफ़ करना। इसमें गलती हो गई, सॉरी मतलब गलती हो गई, तो इसमें माफ़ करना भी होता है। तो इसमें क्या कर सकते हैं? माफ़ी मांगते हैं तो इसमें सॉरी बोलते हैं, सॉरी। तो इसमें जैसे अगर कोई भी गलती हो गई तुमसे तो सॉरी बोल सकते हैं, सॉरी। और एक्सक्यूज मी, एक्सक्यूज मतलब क्या होता है? माफ़ करना या क्षमा करना। जैसे दो लोग बीच में बात कर रहे हैं, जैसे रोड पे खड़े हो जाते हैं, कहीं पे खड़े हो जाते हैं, रास्ते में निकलने की जगह नहीं होती है, तो हम उसको इंग्लिश में बोल सकते हैं एक्सक्यूज मी, तो वो साइड में हो जाएँगे। तो उसके बाद इसका दूसरा भी है, जैसे हम एक्सक्यूज मी इसमें भी यूज करते हैं। जैसे कोई हम फ़ोन पे बात कर रहे हैं या सामने किसी से बात कर रहे हैं तो हमें कुछ सुनाई नहीं दिया है तो हम उसको दोबारा से एक्सक्यूज मी, माफ़ कीजिए मुझे सुनाई, वो दोबारा से बताएगा। एक्सक्यूज मी मतलब होता है। वेल डन, वेल डन का मतलब क्या आता है? शाबाश। जैसे कोई काम बहुत अच्छा, तो अगर तुमने काम किया है, किसी ने अच्छा काम किया तो उसको वेल डन बोल सकते हैं, well done. Same to you, same to you मतलब क्या बोलते हैं? सेम टू जैसे कोई भी फेस्टिवल आया है, अगर वो तुमको विश कर रहा है उस फेस्टिवल का, तो तुम कैसे करोगे? वो बोलता है हैप्पी होली, हैप्पी दिवाली, तो तुम बोल सकते हो same to you. Same to मतलब आपको भी होता है।
एक्सीलेंट, एक्सीलेंट मतलब क्या होता है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बहुत ही बढ़िया। एक्सीलेंट मतलब बहुत बहुत ही बढ़िया होता है। जैसे तुम्हें भी कोई बोल सकता है एक्सीलेंट, या तुम्हारा काम, तुम्हारा काम बहुत अच्छा किसी ने किया है, तुम भी बोल सकते हो एक्सीलेंट। और लिसन मी, लिसन मी मतलब बात सुनो। लिसन मीन्स सुनना होता है, कोई बात बोलते हैं तो लिसन, लिसन मी बोलेंगे इंग्लिश में। वेरी गुड, वेरी गुड मतलब बहुत बढ़िया। वेरी वेरी गुड मतलब बहुत बढ़िया। या कोई काम किसी ने अच्छा किया है, करवाया तो तुम वेरी गुड यूज कर सकते हो, वेरी गुड। स्टॉप, स्टॉप मतलब क्या होता है? अगर कोई जा रहा है उसको रोकना है तो स्टॉप बोल सकते हैं, स्टॉप तो वो रुक जाएगा। कम, कम मीन्स आना, किसी को बोला कम, कम मीन्स आना होता है। गो मीन्स जाना। गिव मीन्स क्या होता है? देना। गिव मीन्स देना, कोई चीज़ अगर दे रहे हो गिव मीन्स देना होता है। ओ my God, oh my God मतलब हे भगवान। अगर हम भगवान बुलाते हैं ओ माय गॉड तो मतलब कोई अगर कोई काम हो जाए तो बोलते हैं ओ माय गॉड, हे भगवान, ऐसे बोलते हैं। डियर, डियर मीन्स प्यारा या प्यारे। रियली, रियली मीन्स क्या होता है? सचमुच। जैसे हिंदी में बोलते हैं कोई बात हुई, हाँ सचमुच ऐसी बात हुई है, तो इसको हम रियली बोलते हैं, रियली ऐसी बात हुई है, रियली मीन्स सचमुच। क्वाइट मीन्स क्या होता है? चुप। क्वाइट मीन्स चुप। और थैंक यू, थैंक यू मतलब थैंक्स हम बोलेंगे, थैंक्स धन्यवाद। अब थैंक, थैंक यू मतलब क्या होता है? आपको धन्यवाद, थैंक यू मतलब। टेक केयर, टेक केयर मतलब परवाह करना, किसी को टेक केयर परवाह करना। फाइन, फाइन मतलब क्या होता है? ठीक, ठीक मीन्स अच्छी भी होता है ठीक भी होता है। जैसे कोई बोलता है तो हम उसको फाइन बोल सकते हैं, फाइन। नथिंग, नथिंग मतलब क्या होता है? कुछ नहीं। नथिंग मतलब कुछ नहीं। हाँ, ट्राई अगेन, ट्राई अगेन मतलब क्या होता है? जैसे कोई काम हम कर रहे हैं, अगर काम नहीं हो रहा, मैं दोबारा से वही काम कर रही हूँ, तो उसको हम अगेन ट्राई बोलते हैं कि दोबारा से कोशिश करो, again try. Allow me, allow me मतलब क्या होता है? मुझे अनुमति दें। कोई बात है कि मुझे कोई काम के लिए अनुमति मांगते तो allow me. Sad, sad means क्या होता है? दुखी होना, sad. How lovely, how lovely मतलब कितना प्यारा। लवली मीन्स प्यारा, लवली मीन्स भी प्यारा होता है, कितना प्यारा। स्पीक मीन्स क्या होता है? बोलना या बोले या कुछ भी, ऐसे स्पीक में बोले या बोलना। तो इसको गो डाउन, गो डाउन मतलब।
नीचे जाओ। गो डाउन मतलब नीचे जाओ। ऐसे हम इसको याद करके हम इसमें इंग्लिश से बात कर सकते हैं इंग्लिश में। Thank you. इसी तरह से आप भी करें। Thank you.